दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा Facebook Page को डिलीट कैसे करते हैं परमानेंटली। दो मिनट में आपका फेसबुक का पेज हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। बस आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है। मैं आपको लेटेस्ट अपडेट के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर में और फेसबुक ऐप को अपडेट कर लेना है, ओपन करना है। इसके बाद आपको ऊपर में थ्री लाइन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपकी प्रोफाइल दिखाई देगी और यहाँ पर आपके पेज की प्रोफाइल आपको दिखाई देगी। प्रोफाइल पर क्लिक करके आप पेज को ओपन कर सकते हैं और यहाँ पर आपको एक एरो भी दिखाई देगा। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो नीचे में आपकी प्रोफाइल और आपका जो पेज है वो दिखाई देगा। तो आपको पेज पर क्लिक करना है तो आपका पेज ओपन हो जाएगा। अब ऊपर में आपके पेज की प्रोफाइल आपको दिखाई देगी, यहाँ पर थ्री लाइन आपको दिखाई देंगे, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको पेज सेटिंग्स पर क्लिक करना है। आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है। अगर आप एक स्टेप भी मिस कर जाएंगे तो फिर आपके फेसबुक का पेज डिलीट नहीं होगा, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा फेसबुक पेज इंफॉर्मेशन। ये वाले सेक्शन में आपको एक सेटिंग मिलेगी एक्सेस एंड कंट्रोल, आपको एक्सेस एंड कंट्रोल पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी डीएक्टिवेशन और डिलीशन, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। अगर आप अपने फेसबुक पेज को डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो आपको यहां पर डीएक्टिवेट पेज पर सेट करना है। अगर आपको अपना Facebook Page delete करना है तो आपको डिलीट पेज पर सेट करना है। इसके बाद आपको नीचे में कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब यहां पर आपको एक रीजन बता देना है फेसबुक को कि क्यों आप अपना Facebook Page delete कर रहे हैं। कोई भी एक ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहां पर एक नया पेज देखने के लिए मिलेगा, आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर दोस्तों आपके सामने इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अगर आप अपना फेसबुक का पेज डिलीट करेंगे तो फेसबुक पेज पर जितना भी डेटा आपने अपलोड किया है वो सारा के सारा डिलीट हो जाएगा, यानी कि फोटोज वीडियो सारी की सारी डिलीट हो जाएगी। अगर आप उसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको पेज को डिलीट करना है तो आपको नीचे में कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद फेसबुक की प्रोफाइल आपको दिखाई देगी, जिस प्रोफाइल से आपने फेसबुक पेज क्रिएट किया था। अब उसी प्रोफाइल का जो पासवर्ड है वो आपको यहां पर डालना होगा। अगर आप भूल गए हैं, आपको फेसबुक का पासवर्ड याद नहीं है, तो कैसे फेसबुक का पासवर्ड पता करते हैं, इस टॉपिक पर पहले से मैंने वीडियो बना रखी है। उस वीडियो का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहां पर मैं पासवर्ड डाल देता हूं। पासवर्ड डालने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा।
अब यहाँ पर दोस्तों आप जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपका फेसबुक का जो पेज है वो डिलीट हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आप आज की डेट में अपना फेसबुक का जो पेज है वो डिलीट करेंगे तो दोस्तों उसे डिलीट होने में पूरे 30 दिन लगेंगे। फेसबुक से आपका पेज डिलीट हो जाएगा, किसी को दिखाई नहीं देगा, लेकिन फेसबुक के सर्वर पर रहेगा और 30 दिन के बाद ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। बस आपको अपने पेज में लॉगिन नहीं करना है, ठीक है। यहां पर आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से पेज ओपन होगा और आपका जो फेसबुक का पेज है वो आपको यहां पर दिखाई देगा और यहां पर आपको फाइनल स्टेप लेना है डिलीट पेज। जैसे ही आप डिलीट करेंगे पेज डिलीट हो जाएगा और 30 दिन के बाद ये हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। 30 दिन से पहले आप चाहे तो उसे रीएक्टिवेट कर पाएंगे। तो इस तरह से दोस्तों आप न्यू अपडेट आने के बाद फेसबुक पेज को डिलीट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना।